Hello dear student, welcome back to this channel. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक हमारे पास चैप्टर नंबर जीरो सेवन आपको दिख रहा है, fermat's theorem and wilson theorem है, ठीक है। इसका जो पार्ट वन रहेगा वो आपको ऑलरेडी आपकी अनाउंसमेंट सेक्शन के अंदर मैंने आपको आ, कल ही कर दिया था शेयर, ठीक है। पार्ट वन लिख के आज पार्ट टू होगा, फिर जो भी आपका पार्ट थ्री वो भी आपको अनाउंसमेंट में मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। <clears throat> एक्चुअली कुछ लेक्चर ऑलरेडी रिकॉर्डेड है एंड वो बढ़िया से एक बढ़िया कंटेंट आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो I will try कि मैं आपको जो चीज़ें नहीं है उसके ऊपर और फुल हम कम टाइम के अंदर इसको कर पाएँ। तो आज हमने क्या करना है, हमारी जो थ्योरम तो ऑलरेडी हो चुकी थी, हम नेक्स्ट यहाँ से देखेंगे कि हमारे पास एक क्रॉली दे रखी होती है जी राजी, उसका अनदर प्रूफ है, जो भी आपकी थ्योरम नंबर वन है उसका अनदर प्रूफ हमें दे रखा है। तो ये अनदर प्रूफ आपको करने की कोई ज़्यादा नीड नहीं है, ठीक है, इसको आप देख लो, ठीक है। आ, हमारा जो पार्ट वन था वही आ, सही था, लेकिन इसके अंदर एक क्रॉलरी आती है डियर। यहाँ पर क्रॉलरी हमारे पास क्या दे रखी है कि आपको यदि कोई नंबर ए है और उसकी पावर पी माइनस वन है, ठीक है, सिंस आपके पास ए की power p minus one congruent one modulo p के ऊपर आता है हमारे पास, तो यहाँ पर आपको क्या करना होता है कि आप इसको किसी और वे में के अंदर भी लिख सकते हो। तो how can you write this thing in another way. तो बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट है। सबसे पहले आपका जो लिख रखा है ए की power p minus one congruent one है, तो मॉडुलो आपके पास पी, तो डियर आपने इस वन को दूसरी तरफ लेकर चले जाना, तो हम ले जा सकते हैं। तो ए की power p minus one minus का वन आ जाएगा, कॉन्ग्रेंट हमारे पास जीरो, मॉड्यूलो यहाँ पर आपको पी देखने को मिलेगी। और फिर आपको ना पता कि हम बचपन के अंदर कुछ चीज़ें लिखते थे, जैसे मैंने x लिख दिया, यदि मैं इसका ना लाइक इसका अंडूड कर लेता हूँ तो मैं ऊपर स्क्वायर कर लेता हूँ, because square और अंडूड कैंसिल हो जाते हो। एक्चुअल के अंदर हम क्या करें, जब ऐसा होता है तो आपका अंडूड का मीनिंग होता है वन बाय टू, तो मैं इनसाइड पावर वन बाय टू लिख रहा हूँ लेकिन ऊपर टू लिख रहा हूँ, सो that कि टोटल आपका नंबर x का x ही रहेगा। तो वही चीज़ हमने यहाँ पर कर रखी है, ठीक है। आपके पास ए की पावर p minus one, तो मैंने इसको यहाँ पर टू से डिवाइड कर दिया है और इधर मैंने इस इसी नंबर को टू से मल्टीप्लाई करवा देना है। ऐसे वन वन को तो आप लिख ही सकते हैं, वन का स्क्वायर कोई फर्क नहीं पड़ेगा आएगा, ठीक है, because one square one ही होता है, no need to worry about this one. अब यहाँ पर देखो कि ए की दो पावर्स आ रहे हैं, एक पावर ए का और एक पावर मेरे पास ए वाली है। तो मैं क्या लिख सकता हूँ कि ए की power p minus one over two को इनसाइड और जो ऊपर बाहर वाला टू उसको बाहर कर दिया, माइनस वन स्क्वायर कर दिया, और ये हमारे पास कॉन्ग्रेंट क्या है जीरो है और मॉड्यूलो हमारे पास क्या है पी के ऊपर है। अब ये यहाँ पर आपके पास x square minus y square का कॉन्सेप्ट लगता है, तो यदि आप इसकी फैक्टराइजेशन करेंगे तो ए की power p minus one over two आपको माइनस वन मिल जाएगा, ए की power p minus one over two आपको प्लस का वन मिल जाएगा और कॉन्ग्रेंट आपके पास जीरो और मॉड्यूलो जो आपके पास p आपको आंसर मिलेगा। तो देखिए यहाँ पर आपके पास क्या रहता है कि ये दो नंबर की प्रोडक्ट है और इसका रिमाइंडर जीरो आ रहा है, यदि आप p से डिवाइड कर लेते तो अकॉर्डिंग टू सम रिजल्ट यहाँ पर क्या होगा, p divide करेगा इन दो नंबर की प्रोडक्ट को डिवाइड करेगा, ठीक है, p इन दो नंबर की प्रोडक्ट को आपको डिवाइड करेगा a की power p minus one over two plus one को। अब यदि p इन दो नंबर की प्रोडक्ट को डिवाइड करता तो इसका मीनिंग p को किसी एक नंबर को डिवाइड करना पड़ेगा, तो विच इंप्लाई यहाँ पर लिख ही रखा है आपके सामने सब कुछ है।
कि यहाँ पर हमारे पास यदि p दो नंबर की प्रोडक्ट को डिवाइड करेगा तो इसका मीनिंग या तो पहले वाले नंबर को डिवाइड करेगा या फिर हमारा वो दूसरे वाले नंबर को डिवाइड करेगा, या तो पहले वाले नंबर को डिवाइड करेगा या फिर वो दूसरे वाले नंबर को डिवाइड करेगा। तो यहाँ पर समझने की बात ये आती है कि इफ ए कॉमा पी का जीसीडी आपके पास वन आता है, जो कि आपका कंडीशन रहता है fermat's theorem के साथ, ठीक है, कंडीशन यही हमें सिखाती है कि इफ हमारे ए ए कॉमा पी का जिस भी हमारे पास वन आता है तो देन आपके पास जो पी नंबर है वो या तो पहले को डिवाइड करेगा या फिर दूसरे को, ये भी एक चीज़ आपने अपने माइंड के अंदर रखकर चलनी होती है, ठीक है। तो it is just all about this one. अब हम आगे मूव कर लेते हैं नेक्स्ट वन। नेक्स्ट वन के अंदर आपको क्या मैं दिखाऊंगा, यहाँ पर एक क्रॉलरी आपको दिख रही है, क्रॉलरी नंबर टू। इसको भी एज अ रिजल्ट देखेंगे, वो क्या कहते हैं कि इफ आपके पास ए इज एनी इंटीजर, अब ए के ऊपर बोल दिया कि एनी इंटीजर है और पी को थोड़ा सा स्पेशल कर दिया कि पी इज अ प्राइम है। जब आपका ए एनी इंटीजर है और पी एक प्राइम है, प्राइम नंबर के साथ आप कुछ भी नंबर लगाते हो that is other than the same number, तो आपके पास ऑलवेज जीसीडी क्या होता है, वन। है क्या, कितनी बढ़िया सी लाइन बोली कि प्राइम नंबर के साथ यदि आप किसी भी और नंबर का जीसीडी चेक कर लेते हो that is a number other than itself, मतलब पी के साथ पी का जीसीडी पी आएगा, लेकिन पी के साथ अदर देन पी का जीसीडी वन आएगा because P is a prime number, ठीक है। तो ये आपके याद रखना है। तो हमें प्रूफ क्या करना है कि ए की पावर पी माइनस टू जो हमारे पास होगा is an inverse of A modulo P. अब ये क्या होता है, अब इनवर्स का फंडा क्या होता है, आप किसी नंबर को किसी दूसरे नंबर का इनवर्स तभी कह सकते हैं यदि उसका रिमाइंडर वन आता है। लाइक यहाँ पर ए है, मैं ए के साथ बी को मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो मेरे पास रिमाइंडर वन आ रहा है कहाँ पर, मॉडुलो पी के साथ। तो इसका मीनिंग मेरा बी क्या होगा, इनवर्स ऑफ ए होगा, या फिर मैं ये कह सकता हूँ कि A is inverse of B है हमारे पास, ठीक है। कि दो नंबर के प्रोडक्ट जब वन आंसर देती है मॉडुलो पी के ऊपर, तो यहाँ पर उन्होंने क्या बोल रखा है कि आपके पास ए कॉमा बी पी का जीसीडी वन है, तो वन है तो इसका मीनिंग fermat theorem के अकॉर्डिंग हमारे पास ए की पावर पी माइनस वन आ जाएगा, विच इज कॉन्ग्रेंट टू आपके पास वन रहेगा और मॉडुलो आपके पास क्या आ जाएगा, पी आ जाएगा। तो डियर आप यहाँ पर क्या करो, मैं एक चीज़ करने वाला हूँ, मैं यहाँ पर ए की पावर पी माइनस वन, मतलब एक मैंने माइनस वन कर दिया, एक मैंने प्लस वन कर दिया जानबूझकर, ये चीज़ मैंने यहाँ पर कर दी, और ये कॉन्ग्रेंट वन रहेगा मॉडुलो पी के ऊपर ही रहेगा। लेकिन यहाँ पर थोड़े से जो बच्चे समझदार रहेंगे उनको यहाँ पर आइडिया होगा कि मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ। मैंने ये जो इस चीज़ को कंबाइन कर लिया, ठीक है, इस चीज़ को कंबाइन कर लेना। जैसे आप इस चीज़ को कंबाइन करेंगे तो आपके पास क्या बच जाएगा, तो लाइक आपके पास ये बचेगा ए की पावर पी माइनस टू बच जाएगी, और ये जो सिंगल प्लस का वन बच रहा है इसको मैंने अलग कर देना ए की पावर, ठीक है। हमें पता है कि जब बेस सेम होते हैं, जैसे लाइक ए की पावर टू है मल्टीप्लाई ए की पावर थ्री है, तो ये ए की पावर टू प्लस थ्री बन जाता है। तो इसका मीनिंग यदि आपके पास दो नंबर पावर्स प्लस है तो आप उनको सेपरेटली इन दिस वे में लिख सकते हो। तो यहाँ पर भी हमारे पास एक पूरे का पूरा पी माइनस टू है, एक प्लस वन है, तो उसको मैं ए की पावर वन लिख सकता हूँ, और कॉन्ग्रेंट मेरे पास आ जाएगा, कॉन्ग्रेंट तो हमारे पास वन ही है दूसरी तरफ।
और ये मॉडुलो हमारे पास पी के ऊपर काम हो रहा है। और you can also write it as कि आप ए को आगे लिख लो, ऐसा कुछ नहीं है कि आगे लिखना पीछे लिखना, does not matter in case of product, ठीक है, कुछ भी मैटर नहीं करता। तो डियर जहाँ से ये समझ आता है कि ये वाला एक नंबर है, जब मैंने इसको ए से मल्टीप्लाई करा तो मेरा आंसर वन आ गया। तो we can say that just कि ये जो ए की पावर पी माइनस टू है, ये एक तरह से इनवर्स का काम करेगा, इज इनवर्स रहेगा किसका, ए का, कहाँ पर, मॉडुलो पी के ऊपर, इनवर्स ऑफ ए मॉडुलो आपके पास क्या रहेगा, पी रहेगा। देखो इसका बहुत ही सिंपल सा प्रूफ था, आप एक बार यहाँ से चेक कर लो, और यदि आप बुक से के साथ मैच करना चाहेंगे तो बुक के साथ भी मैच कर लेना, आपको सेम टू सेम आंसर यहाँ से मिल जाएगा आराम से, ठीक है, ये हो जाएगा डन अप टू हेयर। तो आगे मूव करते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट जो आपके पास रहता आर्टिकल नंबर एक के एक ही एग्जाम्पल दे दिया आपको। एग्जाम्पल क्या है, आपको दे दिया कि पी आपका एक फाइव है, ठीक है, we have a we are given कि पी हमारे पास क्या है, फाइव है, ठीक है, ए हमारे पास फोर्टीन है, ठीक है, पी आपका प्राइम नंबर, ए आपका फोर्टीन, तो दोनों का जस्टली वन होगा। तो बोल रहा है कि देन आप जे शो करो कि फोर्टीन की power three is the inverse of fourteen modulo five है, तो आप जे शो करो। तो dear it is very simple, जहां पर मैं आपको सिखाता हूं, उन्होंने बोला कि आप इनवर्स शो करो, जहां हाँ you need to show that कि ये इनवर्स होगा। अब यहाँ पर हमें ए दे रखा है, आपको फोर्टीन है, पी आपको फाइव है, तो मेरे को पता कि यार फोर्टीन कॉमा फाइव का जस्टली वन होता है, ठीक है। वो बोला कि फोर्टीन की पावर जो थ्री है ना वो इज इनवर्स होगी, इज एन इनवर्स किसका होगी आपके पास, इज एन इनवर्स ऑफ आपके पास फोर्टीन की power three is an inverse of आपके पास आ जाएगा, इज एन इनवर्स ऑफ आपका फोर्टीन मॉडुलो फाइव के ऊपर, ये चीज़ कहने की बात करें। अब ए आपका फोर्टीन है और उसकी पावर आपने पी माइनस वन करनी होती है, पी माइनस टू। तो डियर आप यहाँ से यदि देखेंगे कि वी नो दैट हमारे पास बाय दिस थ्योरम, तो वी नो दैट आप जिस ऐसे लिखेंगे कि why know we know that कि बाय दिस रिजल्ट की जो ए की पावर पी माइनस टू होता है वो क्या होता है, इज इनवर्स होता है। तो आप just is inverse of A होता है मॉडुलो आप पी के ऊपर कैसे आते हो, तो दैट इज आपके पास जो ए की पावर फोर्टीन है ना, ए की पावर आपके ए आपका सॉरी ए ए आपका फोर्टीन है और उसकी पावर पी, पी आपका फाइव है, माइनस टू कर देना, इज एन इनवर्स होगा आपके पास, is an inverse of A. A बोले तो फोर्टीन है और मॉडुलो पी की बात करोगे तो फाइव पर आ जाएगा। यहाँ से फाइव माइनस थ्री करेंगे तो फोर्टीन की पावर थ्री आ जाएगी, तो इज एन आपके पास क्या आ जाएगा, इनवर्स आ जाएगा, किसका, फोर्टीन का, और कहाँ पर आएगा, मॉडुलो फाइव के ऊपर आएगा। तो ये बहुत ही सिंपल सा रिजल्ट था, जस्ट जो क्रॉली हमने कर रखी उसी क्रॉली की नॉलेज को जहाँ पर इन्होंने मैनिपुलेट कर रखा है, इसको यूज कर रखा है, ठीक है, ये आपके पास आ जाएगा। तो ये वाला भी हमारा डन हो जाएगा आराम से। आफ्टर दैट आप यदि क्रॉली नंबर थ्री की तरफ चलते हैं तो इस क्रॉली के अंदर हमें क्या दे रखा है वो चीज़ समझने की जरूरत है।
वो बोला कि इफ आपके पास x is any integer है एंड p is prime, जहां पर फिर से उन्होंने a जो आपके पास उसको एनी इंटीजर बोल दिया कि यार ये कुछ भी आपके पास दे रखा है तो घबराना नहीं है, it is an just an integer and p is prime है आपके पास, और a और p का जिसलिए वन ये तो आना ही था जब p को प्राइम बोल दिया और a को एनी इंटीजर बोल दिया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो देन आप प्रूव करो that the solution of a x congruent b modulo p is given by, जो बोला कि ये आपके पास इक्वेशन है, ए एक्स है कॉन्ग्रुएंट बी है मोडुलो आपका पी है, तो इसका जो सोल्यूशन होगा वो कितना होगा, x congruent b, x is equal to मतलब बी इंटू ए की पावर पी माइनस टू होना चाहिए। तो ये चीज़ यहाँ पर शो करनी है। अब करना कैसे है वो चीज़ ध्यान से देखेंगे। अरे गिवन कॉन्ग्रुएंस आपको दे रखी है, मैं आपको यदि इसको नेक्स्ट पेज के ऊपर करवाने की कोशिश कर लेता हूँ, वो दिखा देता हूँ आपको। ओके तो डन। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि हमारे पास ए एक्स है, कॉन्ग्रुएंट बी आपके पास है और मोडुलो आपके पास पी है, ठीक है। आप इसका सोल्यूशन फाइंड आउट करना चाहते हैं और आपको ए कॉमा पी का जीसीडी वन दे रखा ऑलरेडी, ठीक है। हम इसका सोल्यूशन फाइंड आउट करना चाहते हैं, we find we want to find that value of x which satisfy this one, ठीक है, आप यहाँ पर करना चाहते हैं। तो डियर यहाँ पर ए और पी का जीसीडी वन है, ठीक है, और यहाँ पर आपको बी मिल रहा है। अब सबसे पहले देखिएगा ध्यान से कि हमारे पास जब ए कॉमा पी का जीसीडी वन है तो हमें क्या पता है, तो हमें पता है कि we know that कि जो ए की पावर होती है p minus two is inverse होती है किसका, इज इनवर्स ऑफ आपके पास ए होता है, कहां पर, मोडुलो पी के ऊपर। दैट इज दैट इज कहने का मीनिंग कि आप यदि ए को मल्टीप्लाई कर लेंगे ए की पावर p minus two के साथ तो आपका कॉन्ग्रुएंस के अंदर वन आ जाएगा और मोडुलो आपको क्या मिलेगा यहाँ पर, पी रहेगा, ये हो जाएगा। अब दोनों तरफ यदि आप बी से मल्टीप्लाई कर लेते हो, ठीक है, मैं यहाँ पर लिखना चाहूंगा कि मल्टीप्लाई आप करो बाय जस्ट अ we, तो इधर आपका ए आ जाएगा, ये मेरे पास ए की पावर पी माइनस टू थी, मैंने वी को जहां पर लगा दिया, ठीक है, साइड में, तो कॉन्ग्रुएंट इधर भी बी आ जाएगा और मोडुलो मेरे पास पी आ जाएगा। इतना हो गया। यार एक इक्वेशन आपको दे रखी है सामने वाली और एक आपने खुद से रखी है, तो यहाँ पर ए है और इनके पास भी है, कॉन्ग्रुएंसी हमारे पास भी है, उनके पास भी है, वहां पर भी बी मोडुलो पी है, हमारे पास भी बी मोडुलो पी है। तो देखने को तो ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर x था वो अभी क्या हो सकता है, a की power p minus two into b हो सकता है, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं। तो दो फिर हमारे पास जो x रहेगा वो कॉन्ग्रुएंट हो सकता है हमारे पास, देयरफॉर जो x कॉन्ग्रुएंट है वो हमारे पास b इंटू ए की पावर p माइनस टू मोडुलो आपके पास p हो जाएगा। तो it's it was so simple, ठीक है। तो यदि मैं आपको मतलब यही आंसर प्रूफ करना था, यही आंसर मेरे को यहाँ पर दिख रहा है। और जिन बच्चों को डाउट है एक बार बुक के साथ हम इसको मैच कर लेते हैं। क्या कर रखा है इन्होंने कि is an inverse of A P की पावर है, तो ठीक है, यदि इनवर्स है तो यहाँ पर इन्होंने पहले ये रखा था, लेकिन मेरे को ये ज़्यादा पसंद नहीं आया, इनके वाला कॉन्सेप्ट ज़्यादा पसंद नहीं है, जो मैंने आपको करवा रखा है इनवर्स की डेफिनेशन बहुत ज़्यादा बेटर है एज कंपेयर टू द कि आप बुक से अंदर से देखें। तो वहाँ पर से जब आपके पास ऐसा आ जाएगा ए, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप बी को आगे लिख रहे हो या फिर आप बी को पीछे लिख रहे हो, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। दैट डज नॉट मीन कि बी आगे या पीछे, ऐसा नहीं कहना कि सर हमारा गलत आ गया, नहीं फ़र्क पड़ेगा, मल्टीप्लिकेशन है सिंपल। तो आराम से हमने भी ये चीज़ शो कर रखी। अब अकॉर्डिंग टू दिस वन कि जो अभी रिजल्ट हमने शो कर रखा है, अकॉर्डिंग टू दिस रिजल्ट उन्होंने बोला कि आंसर क्या हो सकता है। आंसर अभी हम देखा v इंटू ए की पावर p माइनस टू हो सकती है। तो टू सॉल्व करो, अरे वाह, इसका मैंने fermat theorem के साथ हम ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे आराम से। तो कैसे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। क्वेश्चन हमारे पास क्या है, क्वेश्चन हम यहाँ पर देख लेते हैं। डियर हमारे पास जो क्वेश्चन दे रखा है वो आपको दे रखा है टू सॉल्व करना आपने। टू सॉल्व करेंगे, किसको सॉल्व करना आपने, ट्वेल्व एक्स है, कॉन्ग्रेंट आपको सिक्स दे रखा है और मॉडुलो सेवन है। तो आपको पहचानना पड़ेगा कि ये हमारा ए एक्स टाइप है, कॉन्ग्रेंट बी है और यहाँ पर मॉडुलो आपके पास पी है। तो ए आपके पास ट्वेल्व आ रहा, बी आपके पास सिक्स आ रहा और पी आपके पास सेवन है। तो ये भी चीज़ तो आपकी हंड्रेड परसेंट ट्रू है कि आपका ट्वेल्व एंड सेवन का जीसीडी वन है। जब वन होगा तो देयरफॉर एक्स जो होगा आपके पास कॉन्ग्रेंट बी इंटू ए की पावर पी माइनस टू होगी और मॉडुलो आपके पास सेवन ही होगी। एक्स एज इट रहने दो, सिक्स आपका कितना, बी कितना आता है आपके पास सिक्स आ रहा, ए आपके पास कितना है ट्वेल्व है, पी की पावर आप सेवन माइनस टू करोगे तो मॉड्यूलो आपको सेवन मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ से आपका डियर एक्स आ जाएगा। तो आप यहाँ पर ना डायरेक्ट रिजल्ट यूज कर पाएंगे। तो सर हम ऐसी थ्योरम्स करते क्यों हैं, तो मेरे डियर स्टूडेंट हम डायरेक्ट रिजल्ट इसलिए करते हैं सो दैट कि हमें हमारे आंसर जहाँ से आराम से मिल पाए, ठीक है, वो चीज़ ध्यान से रखना। तो ओके डन यहाँ पर। तो डियर आपका जैसे यहाँ पर सिक्स आ जाएगा, ट्वेल्व की पावर आपके पास फाइव आ जाएगी और ये आपके पास मॉडुलो सेवन ही है। तो मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहूँगा कि यार ये आपका आंसर नहीं हो सकता, बिकॉज ये जो नंबर आपका आ रहा है it is much larger than, वो ये काफ़ी uh, बड़े वाला आंसर है एज कंपेयर टू यदि हम सेवन से इसको कंपेयर कर देते हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही बड़ा आंसर यहाँ पर आपको निकल देख, देखने को मिल रहा है। तो मैं आपको इसको कैसे करवाना पसंद करूंगा, तो डियर मैं आपको ये करवा देता हूँ लाइक दिस वन कि आपका ये आ रहा है सिक्स आ रहा है, जे ट्वेल्व आ रहा है, जे ट्वेल्व आ रहा है, जे ट्वेल्व आ रहा है, जे आपका ट्वेल्व आ रहा है और जे आपके पास ट्वेल्व आ रहा है, मतलब फाइव टाइम्स आ रहा है, one two three four five, modulo seven है। तो यहाँ पर चीज़ को थोड़ा समझना ध्यान से कि सर आप ऐसे करवा रहे हो तो, लेकिन मैं आपको सही से आंसर करवा के दूंगा। हाँ जी सारी चीज़ें होती है, हाँ भाई हम करेंगे, आपके सामने आंसर आपके पास मैच कर जाएगा। तो ये आपका आ जाएगा मॉडुलो सेवन आ जाएगा, ठीक है। अब देखो ध्यान से, यहाँ पर एक्स तो एज इट है, थोड़ा सा देखना, इस सिक्स को आप सेवन से डिवाइड करेंगे रिमाइंडर सिक्स ही रहेगा। यदि आप ट्वेल्व को सेवन से डिवाइड करते हो आपके पास फाइव रिमाइंडर आता है, फिर नेक्स्ट फिर से फाइव आ जाएगा, फिर से फाइव आ जाएगा, फिर से फाइव आ जाएगा, फिर से फाइव आपके पास आ जाएगा मॉडुलो सेवन। तो मैं थोड़ा सा कैसे स्टेप बाय स्टेप इसको रिड्यूस कर देता हूँ।
ये यदि आप इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेते तो आपका थर्टी वन होता है, ठीक है। इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लेते हैं आपका ट्वेंटी फाइव वन होता है। नेक्स्ट वाले को मल्टीप्लाई कर लेते हैं आपका ट्वेंटी फाइव वन होता है। हमारे कुछ अंदाज ही अलग हैं, ठीक है। तो एक्स कॉन्ग्रेंट है, अब थर्टी को आप डिवाइड कर लेते हो सेवन से तो हमारा सेवन फोर का ट्वेंटी एट, तो आंसर टू आ जाएगा। ट्वेंटी फाइव को डिवाइड करते तो फोर आता है, ठीक है। ट्वेंटी फाइव को करते तो फोर आपके पास यहाँ से आंसर आ जाता है। तो डियर ये हो गया आपका एक्स कॉन्ग्रेंट इतना, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लो एट बन गया, फोर को एज इट रहने दो, मॉडुलो आपका सेवन है। तो एक्स कॉन्ग्रेंट एट को आप डिवाइड कर लेते हो सेवन से रिमाइंडर वन ही आएगा, फोर को सेवन से डिवाइड करते रिमाइंडर फोर ही आएगा, तो मॉडुलो आपका सेवन। तो फाइनल आंसर आपको मिल रहा है कि एक्स कॉन्ग्रेंट वन रहेगा, फोर रहेगा मॉडुलो सेवन के ऊपर। तो देखो कैसे स्टेप बाय स्टेप, वैसे तो ये क्वेश्चन यदि आपको एग्जाम में आता है तो हमें जो ऑलरेडी कर रखे हैं, हमने जो ऑलरेडी पीछे वाला चैप्टर कर रखा है, फिफ्थ वाला chapter, according to that chapter you can easily solve this one, ठीक है। लेकिन यदि आपको fermat theorem के साथ करना है तो वो आपके सामने कर रखा है, तो आप उस fermat theorem, fermat theorem के साथ भी इसको करने की कोशिश कर सकते हो बच्चा। तो सब कुछ आपको मिल रहा है, आगे पीछे वीडियो को करो, स्टॉप करो, पॉज करो, जो भी करना है करो, और करके आप अपना आंसर यहाँ से निकाल सकते हैं। तो डन, दिखा देता हूँ आपको जहाँ से। देखो इन्होंने, आपने सर इन्होंने तो बहुत छोटा सा कर रखा है, जे कर रखा है, वो कर रखा है, तो भाई उनके स्टेप आप याद कहाँ से करोगे? क्या रट्टा मार कर जाएंगे हम क्लास के अंदर? नहीं है ना, नहीं कर पाएंगे, रट्टा नहीं मार पाएंगे। तो प्लीज़ जैसे हम चलना चलते हैं वैसे चलो। एग्जाम में बैठे हो, माइंड के अंदर कुछ भी आ रहा, क्या वो सही होगा, वो चीज़ हम यहाँ पर प्रैक्टिस करने की कोशिश करें। तो एक क्रॉली हमारे पास लास्ट और है, उस क्रॉली के अंदर चलते हैं, क्या हमें दे रखा है कि इफ हमारे पास P and Q both are distinct prime है और ए की power P congruent A modulo P है, क्यू जहाँ पर क्यू पर चल रहा है और ए की पावर क्यू जब लेते हो तो यहाँ पर पी आता है, तो देन ए की पावर यदि आप पी क्यू दोनों ले लेते हैं तो हमारा ए रहेगा मोडुलो पी क्यू के ऊपर। हम ये चीज़ यहाँ पर शो करना चाहते हैं। It is again very important corollary. क्या दे रखा है इस क्रॉली के अंदर, यदि आपके पास दो डिस्टिंक्ट नंबर है, मतलब पी भी आपका है और क्यू भी, दोनों का जिसमें वन ही रहेगा। तो पहली बार यदि आप यहाँ पर पी ले रहे हो कॉन्ग्रेंट इस, बिकॉज ये तो प्राइम नंबर है ना, तो ये होल्ड करेगा। लेकिन यहाँ पर मॉडुलो आप क्या कर रहे हो, सॉरी अब ध्यान से देखना, जब आप जहां पर पी लिख रहे हो तो इधर आपने क्यू लिखना है, जी हमें ऐसा दे रखा है कुछ कि एक ही अपने नंबर जो सिलेक्ट करने होते हैं ना, पी क्यू ए, वो ऐसे करने जो इन कंडीशंस को सेटिस्फाई कर लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप पी रख रहे हो। अब यहाँ पर आपने टू प्रूव करना है कि ए की पावर पी क्यू आप दोनों के दोनों लेना चाहते हैं। अब देखो ध्यान से डियर, ध्यान से देखना। अब हमारे पास तीन तरह के इंटीजर्स हैं कि हमारे पास लाइक बाय fermat theorem हमारे पास क्या होता है कि ये आपको गिवन है ना, it is given to us, तो आप इसकी तरफ ना दोनों तरफ पावर क्यू कर दो, इसकी पर ए की पावर क्यू कर दो और यहाँ पर मॉडुलो आप क्यू ही रहने दो, ठीक है, ये हो जाएगा। लाइक आपके पास पी क्यू आर डिस्टिंक्ट का और ठीक है, तो यहाँ से इसका मीनिंग क्या रहेगा हमारे पास, ये समझ लो जी आपका ना पी कोई प्राइम नंबर है और लाइक जी ए की power P congruent A modulo आ रही है हमारे पास क्यू के ऊपर, कोई बात नहीं, धीरे धीरे चलते हैं। इधर आपका ए की पावर पी क्यू बन जाएगा, जे कॉन्ग्रेंट आपके पास ए की पावर क्यू आ जाएगा और ये आपके पास मॉडुलो क्यू आ जाएगा। ये ध्यान से देखना।
इतना हो गया आपका। ऐसे सेम टू सेम यदि आप इस वाली साइड के ऊपर दोनों तरफ पावर पी ले लेते हो, इधर भी ए की पावर पी कर लेते हो और यहाँ पर मॉडुलो भी पी चल रहा है, तो ये ए की पावर ऊपर तो पी एंड क्यू मल्टीप्लाई करके पी क्यू आ जाएगा और इधर कॉन्ग्रेंट आपका ए की पावर पी रहेगा और मॉडुलो आपके पास पी आ जाएगा। अब यहाँ पर देखो ध्यान से, सेम नंबर है, क्यू से डिवाइड करते हो तो रिमाइंडर इतना आ जाएगा, सेम नंबर है तो पी से डिवाइड करते हो तो रिमाइंडर हमारे पास इतना आ जाएगा, ठीक है। अब ध्यान से देखना क्या होगा आपके पास, जब आप ए की पावर क्यू को यहां पर इसका रिमाइंडर देते हैं, क्यू से डिवाइड करेंगे बाय fermat theorem की मैं बात कर रहा हूं, बाय fermat theorem, ठीक है, हमारे पास क्या होगा, एक मिनट के लिए मैं देख रहा था कुछ, ओ माय गॉड, जस्ट एक मिनट। डियर आपको ये पता ना, लाइक दिस वन मैं आपको दिखाता हूँ, हमें ये पता है कि हमारा p कॉमा क्यू कैसे है, ये प्राइम नंबर्स हैं, है ना, ये प्राइम्स है, तो आपका a कॉमा पी का जीसीडी वन आएगा और a कॉमा क्यू का जीसीडी भी आपका वन आएगा, ठीक है। यदि a कॉमा पी का जीसीडी वन आ रहा तो इसका मीनिंग a की पावर p जो रहेगी वो कॉन्ग्रेंट a रहेगी मॉडुलो आपके पास p के ऊपर, और यहाँ से आपके पास a की पावर q है वो कॉन्ग्रेंट वो भी a आ जाएगा, मॉडुलो q के ऊपर आ जाएगा। मतलब यदि आप a की पावर q को q से डिवाइड करते हो इसका रिमाइंडर q आएगा। अब देखने की बात यही है जहां पर आपको ये दिखा, देखो बुक के अंदर कुछ और भी लिख रखा होगा, लेकिन मैं आपको वो समझाता हूँ कि यार ऑन द स्पॉट आप बैठे हो एग्जाम के अंदर, है ना, तो कैसी सिचुएशंस को हैंडल करना होता है। हमें पहले से तो ये डिसाइड नहीं होता कि यार मैंने ये वाला स्टेप लगाना या फिर मेरे को ये समय आएगा और मैं इसको ऐसे रट्टा मार के जाऊंगा, ऐसा कुछ भी हमारे साथ नहीं होगा, ध्यान रखना, ठीक है। अब आपकी जो लेफ्ट हैंड साइड वो तो आप एज इट रहने दो, ए की पावर पी क्यू है कॉन्ग्रेंट, लेकिन जो ए की पावर क्यू है ना, इसको यदि आप क्यू से डिवाइड कर लेते हो, जहां पर मैंने लिख रखा है नाले है ना, ये नोट्स आपने यहाँ पर बनाकर देना है साथ में, इसको आप नोट बनाकर लिख सकते हो कि ए की पावर क्यू का रिमाइंडर ए होता है, जब क्यू से डिवाइड करते हो तो इसका मीनिंग इसका जो ए आ जाएगा और मॉडुलो आपका क्यू के ऊपर चला जाएगा, इसको वन कह लो। तो सिमिलरली यहाँ पर भी ए की पावर पी को जब आप पी से डिवाइड करते हो तो इसका भी रिमाइंडर ए आता है हमारे पास, इसको भी आप लिख सकते हो कि ए की पावर पी क्यू आपके पास रिमाइंडर आपका ए आता है, मॉडुलो आपके पास क्या है पी के ऊपर। ये नंबर टू हो गया। अब कहने की बात क्या, ये तो सब बच्चों को पता होगा कि यहाँ पर पी एंड क्यू का जीसीडी वन आ रहा है।
सेम नंबर का सेम रिमाइंडर, सेम नंबर का सेम रिमाइंडर जब डिवाइड करते हैं बाय टू डिफरेंट नंबर, लेकिन वो जो डिफरेंट नंबर है उनका जो वन है, तो इसका मीनिंग क्या होगा कि आपके पास ए की पावर पी क्यू है, इसका जो रिमाइंडर ए ही आएगा हमारे पास मोडुलो इन दो नंबर की प्रोडक्ट के ऊपर भी, एंड हेंस रिजल्ट। ये तो हमने यहाँ पर प्रूव करना था, ठीक है, यही तो हमने यहाँ पर प्रूव करना था। अब ये प्रूफ हुआ कैसे वो चीज़ थोड़ी ध्यान से देखेंगे, ठीक है। अब ये चीज़ प्रूफ जहाँ से हुआ कैसे वो आपने देखना, वो आप अपनी बुक से भी देख सकते हो, जहाँ फिर एक बार बैक जाकर देखो, मैंने सिंपल सा, सा लगा रखा है इसके ऊपर कुछ भी, ये चीज़ आपको गिवन थी और गिवन की तरफ दोनों तरफ हमने की पावर क्यू क्यू कर दी, बिकॉज जहाँ पर क्यू था, जहाँ पर पी दे रखा दोनों पर पावर पी पी कर दी, और वहाँ से हमने आइडिया लेकर आगे मूव करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा, आराम से कर लेना एक बार। सर बुक के अंदर डिफरेंट है, वही बुक के अंदर भी डिफरेंट है और जो हमने कर रखा तो जो आपको ज़्यादा ईजी लगे वो कर लेना, ठीक है। दो चॉइसेस आपके पास ऑलवेज रहती हैं। अब इसके बाद एक आता है Converse of Fermat's little theorem, यार ये मैं आपके लिए छोड़ दूंगा, ठीक है, थोड़ा सा आपने भी करना है, लेकिन कन्वर्स की डेफिनेशन कर लेनी है कि जो Converse of Fermat's little theorem होती है नीड नॉट बी ट्रू। वो बोला कि जो ए की power p congruent a modulo p है need not imply p is prime for any integer. तो वही बात है, जब हमने fermat theorem के अंदर ये बोला था कि हमारे पास पी प्राइम रहेगा तो ये चीज़ ऑलवेज होल्ड करेगी, लेकिन यदि जे होल्ड करता है तो ऐसा जरूरी नहीं कि आपका पी आपका ऑलवेज प्राइम रहेगा। तो ये चीज़ मैंने आपको उस थ्योरम के अंदर भी करवा रखी थी कि पी प्राइम रहेगा तो डेफिनेटली रहेगा कि, लेकिन ऐसा नहीं कि पी ऑलवेज प्राइम होना चाहिए, नहीं, हमारे पास कुछ ऐसे नंबर भी है पी और ए जो कि रिलेटिवली को प्राइम है, तो वर्ड रिलेटिवली को प्राइम का होना चाहिए, ना कि सिर्फ पी का प्राइम। तो उन्होंने एक एग्जाम्पल लेकर हमें दिखा रखी है कि हमारे पास टू की पावर 341 कॉन्ग्रेंट टू आता है और मोडुलो 341 पर, और जहां पर 341 is not a prime number, ये कंपोजिट नंबर आता है, इसके दो फैक्टर हैं 31 11 और एक 1 और एक ये खुद है, तो इसके मोर देन टू फैक्टर्स हैं। लेकिन जब आप टू की पावर 342 को डिवाइड करेंगे 342 का आपके पास रिमाइंडर सेम 2 आ जाएगा, तो उसका इसने कर रखा, तो ये चीज़ रिमाइंडर तो आपको निकालने आते हैं, रिमाइंडर मैंने आपको पहले भी करवा रखा था, इसलिए मैं यहाँ पर टाइम आपका वेस्ट नहीं करूंगा, ठीक है, ये खुद से कर लेना। लेकिन उन्होंने ये प्रूव करना था कि हाँ कि उन्होंने ये प्रूव करना था कि ए की पावर पी कॉन्ग्रेंट, जहां पर उन्होंने ए को फिक्स करा और इसका रिमाइंडर भी ए शो करना चाहते हैं, कहां पर, मोडुलो पी के ऊपर, और ये पी आपका अब की बार क्या है, प्राइम नहीं है। तो इसका meaning converse of little theorem is not true. Converse होता है कि जब आप पी लेते हो प्राइम तो वो आगे जाकर आपका इस कंडीशन को सेटिस्फाई करता है, लेकिन यदि कोई नंबर इसको सेटिस्फाई करता है तो बैक जाकर पी होगा, ये हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं रहता, वो कुछ ऐसे नॉन प्राइम नंबर भी रहते हैं जो इसको सेटिस्फाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके साथ हमारी जो एग्जाम्पल हो जाती हैं, ठीक है, जो हमारे आर्टिकल हो जाते हैं। अब उसके बाद एग्जाम्पल नंबर 1, 2 एंड 3 और जो 4 एग्जाम्पल रहेगी उसके लिए मैं आपको एक वीडियो लिंक यूट्यूब से आपको अनाउंसमेंट सेक्शन के अंदर पार्ट 3 के साथ देने वाला हूं, तो प्लीज़ उनको आप वॉच करके रखना। So thank you for watching this one, take care everyone, good luck, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ विद प्यारी सी स्माइल और प्यारी सी स्पेस।